नमस्कार दोस्तों, मैं रंजीत आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों, आप बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर UPSSSC PET के लिए प्रैक्टिस सेट आप करवाइएगा, तो आज से हम शुरुआत करने जा रहे हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रैक्टिस सेट में आप जो है 60 प्लस क्वेश्चन सही करने की पूरी पूरी कोशिश करिएगा। और कुछ चीज़ें मैं आपको पहले बता देता हूँ कि क्वेश्चन को बहुत अच्छे से आप जो है पढ़िएगा, ठीक। फिर अपना जो क्वेश्चन है वो चूज करिएगा। और कोई किसी भी क्वेश्चन को करने में या समझने में अगर समय लग रहा है तो वीडियो को थोड़ा पॉज कर लीजिएगा, रोक लीजिएगा, तब जो है अपना आंसर चूज करिएगा, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैं आपको लगातार ये 100 क्वेश्चन करवाऊंगा और किसी भी क्वेश्चन को पढ़ते समय कोई गलती या मिस्टेक हो जाती है तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें आप निगलेक्ट करिएगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 1 से। बेस्ट ऑफ लक शुरुआत करते हैं। देखिएगा, पहला क्वेश्चन है आपका, मुगल भारत में अंग्रेजों के व्यापार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण वस्तु क्या थी? तो इसके ऑप्शन आपको नीचे दिए हुए हैं, तो अपना जो आंसर आपने चूज कर लिया होगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, सूती वस्त्र हो जाएगा, ठीक है। मुगल काल की यहाँ बात हो रही है मुगल भारत में। आगे हम बात करेंगे, अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने लिखा है कि बाबर की मृत्यु विष देने से हुई है? तो उसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, गुलबदन बेगम, जो बाबर की लड़की थी। और इसी ने हुमायूं नामा, हुमायूं नामा ये भी प्रश्न बहुत ज़्यादा परीक्षा में पूछा जाता है, हुमायूं नामा किसने लिखा है? तो गुलबदन बेगम ने लिखा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर है आपका वो हो जाएगा डी ऑप्शन, अरबों ने किया था। अगला क्वेश्चन है आपका चौथवा, वो है आपका निम्नलिखित तमिल ग्रंथों में से लघु वेद की संज्ञा दी गई है। तो इसका जो सही आंसर है आपका वो हो जाएगा डी ऑप्शन, कुराल। और जैसा कि ये तिरुवल्लूर जो है, तिरुवल्लूर जैसा आपने सुना होगा संत हैं ये, उन्होंने इसकी जो है रचना की है। आगे क्वेश्चन है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो सही आंसर है आपका वो हो जाएगा राजस्थान में, जिसे विराट के नाम से जानते थे। क्या? विराट के नाम से जानते थे, ठीक है। ये राजस्थान में है, जैसा कि आपको पता है 16 महाजनपद थे। आगे क्वेश्चन है छठवां, वो है आपका भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में से सबसे कम समय तक चला। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट। अगला क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आईएनए मुकदमा किसके काल में चलाया गया है? देखिए, आज़ाद हिंद फौज पर जो मुकदमा जो चला था वो चला था आपका 1945 में, और ये लॉर्ड वेवेल उस समय थे, ठीक है। ध्यान रखिए, ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। और उम्मीद करता हूँ आप जो आंसर जो सही दे रहे होंगे लगातार।
अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने अपनी डांडी डांडी मार्च कहाँ से शुरू किया था? तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन, साबरमती से इन्होंने स्टार्ट किया था। और जैसा कि मैं आपको बता दूं, कभी-कभी सन पूछी जाती है 1930 में, ठीक है, शुरुआत किया था। जैसे डेट की बात करें तो 12 मार्च हो जाएगी आपकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस कारागार में पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई थी? जैसे जैसा कि आपको पता होगा, राम प्रसाद बिस्मिल जो तो काकोरी कांड के आरोपी थे, तो इन्हें जो फांसी दी गई थी वो दी गई थी सी ऑप्शन गोरखपुर में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और राम प्रसाद बिस्मिल जैसे कभी जिला पूछ जाता है, पूछा जाता है कि किस जिले से थे, तो वो थे आपके शाहजहाँपुर से, ठीक है, ध्यान रखिएगा, शाहजहाँपुर से ये। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न निम्न में से कौन सा नेता उग्रवादी नहीं था? बिपिन चंद्र पॉल, बाल गंगाधर तिलक और सी है डब्ल्यू सी बनर्जी और डी आपका उक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका C option Vyomesh Chandra Banerjee, W C Banerjee. ये कांग्रेसी उदारवादी नेता थे। और बाकी बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र जो पॉल हैं वो जो आपके उग्रवादी नेता थे। अगला क्वेश्चन है आपका, वो है 2000 से 2005 की अवधि में वन क्षेत्र का सर्वाधिक ह्रास जहां देखा गया। तो ये करंट से क्वेश्चन शायद रखा गया है, तो इसका सही आंसर आपका ब्राजील हो जाएगा। 10 क्वेश्चन आपके ये हिस्ट्री से हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश नील नदी द्वारा अपवाहित नहीं होता है? कहने का मतलब है कि कौन से जो देश हैं उनसे नील नदी प्रवाहित नहीं होती है। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा चार, चार से जो है नील नदी नहीं प्रवाहित होती है और बाकी इथोपिया, युगांडा, सूडान से ये प्रवाहित होती है। अगला क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य है? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा परीक्षा में पूछा जाता है, तो इसका जो सही आंसर आप हो जाएगा वो हो जाएगा केरल, सी ऑप्शन। और उम्मीद करता हूँ आप लगातार जो है सही क्वेश्चन कर रहे होंगे। और मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, अगर किसी भी क्वेश्चन को पढ़ने में कोई समय लग रहा है तो आप वीडियो पॉज कर लीजिएगा, ठीक है, रोक लीजिएगा, उसके बाद जो हल करने की कोशिश करिए। अगला क्वेश्चन आपका है, सूची वन और सूची सेकंड को सम्मिलित करिएगा। अच्छा क्वेश्चन है, तो देखिएगा यहाँ पे एक तरफ पर्वतीय दर्रा है, दूसरी तरफ राज्य, उनका आपको मिलान करना है। तो देखिए जैसा कि मैं आपको बता दूं, जो माना जो दर्रा है, जो माणा कभी कभी लिखे आता है, तो वो आपका उत्तराखंड में है। जो नाथुला दर्रा है वो आपका सिक्किम में है। जो जोजिला दर्रा है वो आपका जम्मू कश्मीर में है और सिपकीला हिमाचल प्रदेश में है। तो इस तरह से ये आपका ये मेल खाता है। तो इस, इस प्रकार इसका जो आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन। कौन सा? सी ऑप्शन, ठीक है। आगे हम बात करेंगे, पंद्रहवां क्वेश्चन है आपका, बीबी गिर राष्ट्रीय श्रम संस्थान स्थित है। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, नोएडा में है ये।
सोलहवां आपका प्रश्न है, भारत में जनसंख्या में दस की वृद्धि सर्वाधिक रही। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा परीक्षा में पूछा जाता है, तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, उन्नीस सौ इकसठ से लेकर के उन्नीस सौ इकहत्तर तक दस की वृद्धि सबसे ज़्यादा देखी गई। अगला क्वेश्चन है सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सर्वोदय योजना की रूपरेखा तैयार करने में सम्मिलित था? तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका, वो हो जाएगा जयप्रकाश नारायण, बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है आपका है, राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी। तो यहाँ पे ऑप्शन आप देख रहे होंगे यूनाइटेड किंगडम के सहयोग से, रूस के सहयोग से, संयुक्त राज्य अमेरिका के सहयोग से, या फिर डी जर्मनी के सहयोग से। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका डी, जर्मनी के सहयोग से ये हुआ था उन्नीस सौ पचपन में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद कब गठित की गई थी? ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा परीक्षा में पूछा जाता है। तो जैसा कि बता दूं, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन, छः अगस्त उन्नीस सौ बावन। आगे हम बात करेंगे, अगला क्वेश्चन आपका जो बीसवां क्वेश्चन है वो है एक रुपए के भारतीय नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो इसके ऑप्शन आपको नीचे दिए हुए हैं। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा बी, सचिव वित्त मंत्रालय होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका वो है निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम से नगर पालिकाओं को संवैधानिक यह प्रस्तुति की गई है? तो देखिएगा इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, संविधान के चौहत्तरवां संविधान संशोधन के उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा परीक्षा में रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में जिला न्यायाधीश को निम्न में से कौन नियुक्त करता है? तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, राज्य का राज्यपाल। अगला क्वेश्चन है, और उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से सभी प्रश्नों का जवाब दे रहे होंगे। और मैं आपसे फिर बोल रहा हूँ कि इस प्रैक्टिस सेट में आपको साठ प्रश्न जो है सही करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत के किसी राज्य में विधान परिषद का सर्जन अथवा उसकी समाप्ति की जा सकती है? तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा, आपने क्वेश्चन वो आंसर जो चूज कर लिया होगा, आप लगातार जो है सही क्वेश्चन आंसर दे रहे हैं। राज्य विधानसभा के संबंधी संकल्प पारित करने पर संसद द्वारा जो है ये होता है। इसका जो सी आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान में निम्न में से किस एक को मूल कर्तव्य के रूप में सम्मिलित नहीं किया गया है? इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, अल्पसंख्यकों की रक्षा करना, ये नहीं होता। और बाकी सब देखेंगे ए ऑप्शन, उन उच्च आदर्शों का आदर व पालन करना जिन्होंने अपने राष्ट्रीय संग्राम को प्रेरित किया था, वैज्ञानिक स्वभाव, मानवता और जांच में सुधार की भावना विकसित विकसित करना, बी ऑप्शन है आपका। डी है सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना और हिंसा का त्याग करना। तो इसमें सी जो है अल्पसंख्यकों की रक्षा करना, ये बिल्कुल भी नहीं है। जैसा क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो मूल कर्तव्य हैं वो बयालीसवें संविधान के संशोधन के तहत ये जोड़े गए, ठीक है, और अनुच्छेद इक्यावन का देखिए ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये भी प्रश्न बहुत ज़्यादा परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? तो इसका ऑप्शन है ए बैंकिंग, बी बीमा, सी जनगणना और डी गैस। तो उसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या आ जाएगा, डी ऑप्शन गैस। अगला क्वेश्चन है आपका, सूची वन सूची सेकंड सुमिलित करिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड को सही उत्तर चून चूज करिएगा। तो देखिएगा जैसा कि मैं आपको बता दूं, जो तर्क रूप होता है वो मूली का होता है, जैसा कि आप देखें तुर्क रूप के बोलते हैं मूली को कहते हैं। और जो कुंभी रूप होता है वो सलजम होती है, कुंभी रूप सलजम हो जाएगी, और शंकु रूप जो है गाजर, ठीक है, बाकी आपका बचा ये हो जाएगा। तो इस, इस प्रकार हम जब देखेंगे तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, श्वसन में ऊर्जा उत्पादित होती है, ये साइंस के क्वेश्चन है, ठीक है, तो ये हो जाएगा बी ऑप्शन एटीपी के रूप में। अगला क्वेश्चन है, मैं जो है आपको ऑप्शन इसलिए नहीं बोलता हूँ हर प्रश्न के क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ये हो जाएगी। तो शुरुआत करते हैं, ठीक है। वायुमंडल की ओजोन परत है, ये अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, ये तो आप लोग सभी जानते होंगे। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन। जो वायुमंडल की ओजोन परत होती है वो पराबैंगनी विकिरण से पृथ्वी पर जीवन की रक्षा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीसवां आपका, सूची फर्स्ट सेकंड को मिलान करिएगा। तो मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप सूची वन में देख रहे होंगे कृत्रिम रूप से फलों को पकाना, ये आपका होता है एथिलीन से होता है, तो ये सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। और जैसा बेकिंग जो सोडा है उसे हम बोलते हैं sodium sodium bicarbonate, sorry sodium bicarbonate बोलते हैं। और जो शीतल पेय है वो आपका हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, और डी आपका सोडियम सिलिकेट हो जाएगा, ठीक है। तो इस, इस प्रकार इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृष्टि पटल रेटिना पर जो चित्र बनता है, जैसा कि आप ऑप्शन देख सकते हैं, तो इसका जो सही आंसर आपका होगा वो होगा वह वस्तु से छोटा और उल्टा होता है, सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है जो मैथ के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, जैसा कि पता है मैथ के क्वेश्चन पाँच रहेंगे, ठीक है, और बीस क्वेश्चन डी आई से रहेंगे आपके। तो ये मैथ के क्वेश्चन है, पाँच क्वेश्चन होंगे शायद। और देखिए पहला क्वेश्चन है आपका इकतीसवां, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग ग्यारह है, यदि अंकों के स्थान पर आपस में बदल दिए जाते हैं तो संख्या तिरसठ कम हो जाती है, तो संख्या ज्ञात करिएगा। तो इससे जो है आप ऑप्शन से जो है सही कर सकते हैं, कोई बात नहीं, ऑप्शन आप देख लेंगे तो इसका आंसर बी हो जाएगा, बानवे इसका आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे, यदि वाई का नब्बे प्रतिशत एक्स है तब एक्स का कित-, कितना प्रतिशत वाई होगा। तो आप जो है आप निकाल सकते हैं आराम से, कोई इतना ये कठिन क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। मैं निकालूंगा तो बहुत समय लग जाएगा। तो उसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, एक सौ ग्यारह पॉइंट एक परसेंट। अगला क्वेश्चन है आपका तैंतीसवां, वो मैथ का क्वेश्चन है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं और हल कर सकते हैं, और कोई ज़्यादा कठिन क्वेश्चन है नहीं। तो इसका मैं आंसर आपको बता देता हूँ। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, ठीक है, तीन। अगला हम बात करें क्वेश्चन की, तो वो आपका है, एक कक्षा में तीस छात्रों का औसत भार पच्चीस किलो है, यदि कक्षा अध्यापक का भार भी इसमें शामिल कर लिया जाए तो औसत भार दो किलो बढ़ जाता है। तो कक्षा अध्यापक का भार किलो में, ये भी सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर तीस गुणा आप इंटू पच्चीस कर लेंगे, यहाँ पर फिर इकतीस इंटू ट्वेंटी सेवन यहाँ पर कर लेंगे, तो दोनों का फिर अंतर निकाल लेंगे। तो इस प्रकार इसका आंसर सही हो जाएगा, वो हो जाएगा सतासी, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इसी प्रकार आगे का जो देख सकते हैं under root two plus under root two plus two, इसका आंसर क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, दो। अगला क्वेश्चन है आपका छत्तीसवां हो जाएगा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की प्रसिद्ध रचना कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन, प्रिय प्रवासन की रचना है। आगे हम बात करेंगे, ये सर हिंदी के क्वेश्चन है, और निम-, नमक मिर्च लगाना, इस मुहावरे का उचित अर्थ चयन करें। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो है बड़ा चढ़ाकर कहना, ठीक है, नमक मिर्च लगाना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो संधि विच्छेद वाला विकल्प है। तो देखिएगा यहाँ पे आप ए ऑप्शन देख रहे हैं सुधन उक्ति, ये बिल्कुल सही है, ए ऑप्शन सही है। अगला आपका है क्वेश्चन, निम्न वाक्य में किस भाग में त्रुटि है? आपको त्रुटि इसमें से दुगनी मृत्यु के मुख में जा रहा व्यक्ति सदैव सच को बोलता है। तो यहाँ पे आपको त्रुटि जो है चेक करनी है, तो इसकी त्रुटि जो है वो आपका सदैव सच को, यहाँ पे ये जो है नहीं होना चाहिए। मृत्यु के मुख में जा रहा व्यक्ति सदैव सच बोलता है, यहाँ पर को की कोई आवश्यकता नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपका, मोक्ष की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? तो वो आपका क्या हो जाएगा, वो मुमुक्षु होता है, ठीक है। मोक्ष की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु हो जाएगा। और जो कर्मठ होता है वो कार्य में संलग्न रहने वाला, और जिज्ञासु होता है जानने की इच्छा, ये पूछा जाता है प्रश्न काफ़ी, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु होता है। आगे हम बात करेंगे, जैसा कि ये पैसेज दे रखा है पूरा इंग्लिश का, तो आप जो है आराम से पढ़िएगा, मैंने तो पढ़ा है ये, आप जो आराम से पढ़िएगा इसमें, ठीक है। और जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो रोक कर आराम से यहाँ पर पढ़ सकते हैं।
पढ़ने के बाद जो है फिर आप आगे भी ये पैसेज काफ़ी लंबा पैसेज दे रखा है इसमें, तो यहाँ कोहली से संबंधित है, पूरा क्रिकेट से संबंधित है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और आप आराम से वीडियो पॉज करके आराम से पढ़िएगा, फिर जो है अपना आंसर देखिएगा। और वैसे मैं आपको बता दूं इंग्लिश मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं है मेरी इंग्लिश, तो मैं आपको इसके आंसर जो है अब बता देता हूँ। वैसे ही मैं बताऊँ आपको इंग्लिश में यहाँ पे जो भी पेट की परीक्षा में आपको ये इसी प्रकार पैसेज कोई दिखाई देगा, फिर उसके बाद तीन से चार क्वेश्चन आपको मिलेंगे, एक दो क्वेश्चन हो सकता है ग्रामर ग्रामर से मिल जाए, तो इसे करना कोई ज़्यादा कठिन है नहीं, आप कर सकते हैं आराम से, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इकतालीस का, जैसे what according to Virat Kohli is the key of the becoming a great cricketer, तो इस इकतालीस का आंसर सी हो जाएगा आपका, ठीक है, इसमें सी ऑप्शन आपको हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे फोर्टी टू क्वेश्चन है, जैसा कि इसमें इसका जो आंसर सही हो जाएगा, जैसे fill the blanks with the correct preposition, I tried relieve them their poverty, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, टू और ऑफ पर जाएगा, यहाँ पर टू पर रखा जाएगा, यहाँ पे ऑफ रखा जाएगा आपका। आगे क्वेश्चन है तैंतालीस में, वो है, इसे भी आप भरना है, you please help my son, तो यहाँ पे आपका तैंतालीसवां सिंपल क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा कठिन है नहीं, तो कुड हो जाएगा, यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे हम बात करेंगे फोर्टी टू क्वेश्चन है आपका, choose the correct indirect form the sentence, the policeman said please move this car, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन है, the policeman requested me to move the car. पैंतालीसवां क्वेश्चन आपका है वो है select the active form the following sentence, the ball is the being built by the mason, तो इसका जो पैंतालीसवां आंसर है वो हो जाएगा C option, the mason of the building the well. अब देखिए यहाँ पे आपको रीजनिंग के क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो छियालीसवां क्वेश्चन आप रीजनिंग का क्वेश्चन देख सकते हैं, ठीक है। ये श्रृंखला दी हुई है, यदि ऊपर दी गई श्रृंखला के दूसरे हिस्से को उल्टा कर दिया जाए, ठीक है, तो यहाँ से दूसरा हिस्सा देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे मैंने यहाँ पे टिक कर रखा है, तो यहाँ से आपको इसे पलट देना है। तो यहाँ पे ये नई श्रृंखला का इस्तेमाल करते हुए लुप्त पद का जो है ज्ञात कीजिएगा, ठीक है। छियालीसवां क्वेश्चन है, तो कोई दिक्कत वाली है तो यहाँ पर प्लस और भागत आप देखेंगे तो माइनस तीन कर दिया है, तो जैसा माइनस तीन माइनस तीन सब में किया है, तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं उसी प्रकार यहाँ पे माइनस तीन किया, तो इसका इस प्रकार इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, यहाँ पे ये बनेगा। अगला क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं नीचे दिए ए बी को तो कथन और कारण है, यहाँ पर कथन और कारण जो है आपको देखना है, देखते हैं हम क्या है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें किशोरों द्वारा की जाने वाली आत्महत्या की संख्या बढ़ती जा रही है। और बी है आपका भाग दौड़ भरी जिंदगी में स्पर्धा गुणवत्ता का मानक युवकों को तनावग्रस्त बना रहा है। तो इसका जो सही आंसर आपका होगा, देखो बी होगा, क्या होगा मैं बताऊं आपको। भाग दौड़ भरी जिंदगी में प्रतिस्पर्धा और गुणवत्ता का मानक युवकों को तनावग्रस्त बना रहा है, तभी तो किशोरों द्वारा की जाने आत्महत्या की संख्या बढ़ती जाए। तो बी इसमें जो है कारण है और के उसका परिणाम है, तो उसका बी ऑप्शन सही रहेगा इसका आंसर, ठीक है। आगे हम बात करेंगे अड़तालीसवां क्वेश्चन है आपका, यदि पी आई पी को इतना लिखा जाता है तो स्वान को अंतिम अक्षर क्या होगा। देखिए इसे सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। जो पी आपका यहाँ पे सोलह लिखा हुआ है, आई को नौ लिखा हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार, आई को नौ है, पी को फिर सोलह है, ई को फाइव है। तो इसी प्रकार आप जहाँ लास्ट का जो क्या अंतिम अक्षर पूछ रहा है ना, तो एन को हम क्या लिखेंगे बताइए, एन को हम चौदह लिखते हैं तो उसमें बाद में अंक चार हो जाएगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन आपका वो हो जाएगा, सुबह के छः बजे के तैंतालीस बजे घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच जो न्यून कोण है वो क्या रहेगा। तो आपको सूत्र जो है पता होगा, आराम से निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दो बट्टे ग्यारह एच गुणा तीस और कितना आपका जो कोण दे रखा है वो, तो इस प्रकार से यहाँ से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन। आगे हम बात करेंगे, निर्देश दिए गए कथनों को सत्य मानिए भले ही वे सामान्यतः मान तथ्यों को भिन्न प्रतीत होते हों, और उनके आधार पर तय कीजिए कि कौन से निष्कर्ष कथनों तार्किक रूप से अनुसरण करते हैं। तो कथन और निष्कर्ष यहाँ पर दे रखे हैं, तो जैसा कि आप यहाँ पर कर सकते हैं कथन, सभी गुड़िया उपहार है, सभी गुड़िया क्या है, सभी गुड़िया कहाँ है, उपहार है यहाँ पर, ठीक है। और सभी उपहार खिलौने हैं, यहाँ पर क्या है, ये खिलौने हैं। और आगे हम जो है देखते हैं क्या है, सभी उपहार खिलौने हैं, ये सही है भाई। कुछ खिलौने उपहार हैं, ये भी सही है, दोनों सही है तो कोई दिक्कत नहीं, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को पूर्व का ऑक्सफोर्ड नाम से जाना जाता था? तो इसका जो सही आंसर आपका होगा वो हो जाएगा सी, इलाहाबाद विश्वविद्यालय को पूर्व का ऑक्सफोर्ड कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में तीस जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, जैसा आपको पता होगा महात्मा गांधी की पुण्यतिथि रहती है यहाँ पे तीस जनवरी को।
अगला क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस संगीत वाद्य वाद्य यंत्र से संबंधित है? और उम्मीद करता हूँ आपके जो क्वेश्चन है वो सही जा रहे होंगे। और लास्ट में हमें ये भी बताइएगा आपका कितने क्वेश्चन जो है सही गए हैं इसमें, ठीक है। तो तिरपनवा का आंसर हो जाएगा आपका सेनाई से संबंधित है, ये सभी लोग जानते हैं इसे। फ्लाई एस क्या है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, ठीक है, चौवन का सी ऑप्शन है। और आगे हम बात करेंगे पचपनवा क्वेश्चन की बात करें तो सार्क की पहली बैठक कहाँ हुई, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा अब वो हो जाएगा ए ऑप्शन, ढाका बांग्लादेश में इसकी बैठक हुई थी, ठीक है। और हम बात करें अगला क्वेश्चन है, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो इसका जो आंसर सी है, जैसा आपको पता है बृहस्पति, बृहस्पति जो ग्रह सबसे बड़ा है। आगे है, किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की अनुशंसा की थी, ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा जो पूछा जाता है परीक्षाओं में, तो इसका जो आंसर क्या हो जाएगा डी ऑप्शन, बलवंत राय मेहता की समिति के अन-, की अनुशंसा के तहत इसकी हुई थी। आगे डी नागार्जुन कौन थे, नागार्जुन कौन थे, जैसा कि आपको पता है ये बौद्ध भिक्षु थे। क्या थे, बौद्ध भिक्षु थे। उन्होंने शून्यता का सिद्धांत जो है दिया था, तो डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है मनाया जाता है। जीए के क्वेश्चन सारे ये चल रहे हैं, तो इसका जो आंसर आपको देखने को मिलेगा वो हो जाएगा 25 नवंबर को। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन से दिवस 12 नवंबर को मनाए गए थे, ठीक है। तो जैसा कि पहला ऑप्शन है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, दूसरा आपका विश्व निमोनिया दिवस और सी है लोक सेवा प्रसारण दिवस। तो 12 नवंबर को जो आपके बी ऑप्शन हो जाएगा 2 और 3, विश्व निमोनिया दिवस और लोक सेवा प्रसारण दिवस। अगला क्वेश्चन है, ये करंट से क्वेश्चन आपके आ रहे हैं, और formula one car race Bahrain grand prix 2020 के विजेता कौन है? अगर आपने करंट अफेयर पढ़ी हो अच्छे से तो इसका आंसर आपको बहुत आसान से आप दे पाएंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, लुइस हैमिल्टन। अगला क्वेश्चन आपका 24 दिसंबर 2020 को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आपको पता होगा इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन आपका, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी ने हाल ही में मानव विकास सूचकांक 2020 रिपोर्ट की है। रिपोर्ट के संदर्भ में आप क्या सही है देखना है, क्या कथन सत्य है इनमें से।
एक आपका है सूचकांक पे एक सौ नवासी देशों में भारत एक सौ इकतीसवें स्थान पर रहा है। और दूसरा है भारत में 2012-17 के बीच अपनी जीडीपी का आठ प्रतिशत शिक्षा खर्च पर किया है। तीसरा है भारत में साक्षरता दर चौहत्तर परसेंट है। तो इसका तीनों बिल्कुल सही आंसर है, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, पाँच जनवरी 2021 में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के प्रेसिडेंसी चुनाव जीतने वाले का नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा नाजत समीम। करंट अफेयर को बहुत अच्छे से तैयार करिएगा और जीए को जनरल अवेयरनेस है, बीस क्वेश्चन यहाँ से रहेंगे बीस नंबर के, ठीक है। तो आगे हम बात करेंगे निम्न में से किस राज्य में भूमि स्वामित्व अधिनियम संबंधी कानून में संशोधन किया गया है? तो इसका हो जाएगा डी ऑप्शन, जम्मू कश्मीर। लगातार आप सही आंसर दे रहे होंगे, कमेंट कर रहे होंगे, ठीक है। आगे हम बात करेंगे छियासठवां, इकतीस जनवरी 2021 को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? दिवस बहुत ज़्यादा इसमें प्रैक्टिस सेट में दिखाई दे रहे हैं, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विश्व विश्व कुष्ठ निवारण उन्मूलन दिवस, ठीक है। आगे हम बात करेंगे तो आपका है सिक्सटी सेवन क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने फरवरी 2021 में फास्टैग अनिवार्य कर दिया। फास्टैग क्या है, ये आपको सबको क्वेश्चन पता होना चाहिए, फास्टैग क्या है, जैसा कि आपको पता होगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, वाहनों द्वारा टोल प्लाजा शुल्क का स्वतः भुगतान हो जाता है इससे, जो गाड़ी पर लगाया जाता है फोर व्हीलर पर, ठीक है। और निम्न में से किस उच्च न्यायालय ने हाल ही में अपनी स्थापना के साठ वर्ष पूर्ण होने पर उपलक्ष्य में हीरक जयंती मनाई है? तो इसका सही आंसर आपको हो जाएगा गुज, गुजरात उच्च न्यायालय, डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, फरवरी 2021 में मानव बंधुत्व के लिए जायद पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये क्वेश्चन अच्छा है और जैसा कि बता दूं इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए और बी दोनों को, एंटोनियो गुटरेस और लतीफ़ा एम जियाटन को, दोनों को दिया गया। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया, यह कहाँ स्थित है? यह आपको क्वेश्चन का पता होगा सबको। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, अहमदाबाद, गुजरात। अगला क्वेश्चन जो आपका है हिंदी है, इकहत्तर से पचहत्तर में अवतरण को पढ़कर संबंध वैकल्पिक उत्तरों में, में से सही उत्तर का चयन कर उसे चिन्हित करें। तो आप ये पढ़ सकते हैं आराम से, मैंने तो पढ़ी पढ़ा है इसमें। प्रेम की भाषा शब्द रहते हैं नेत्रों की, कपोलों की, मस्तक की भाषा के शब्द रहते हैं, जीवन का तत्व भी शब्द से परे है। सच्चा आचरण प्रभावशील अचल स्थिति संयुक्त आचरण न तो साहित्य के लंबे व्याख्यानों से गठा जा सकता है, न वेद की श्रुतियों मीठे उपदेश से, न अंजल से, न कुरान से, न धर्म चर्चा से, न केवल सत्संग से जीवन के अरण्य में घुसे हुए पुरुष के हृदय पर प्रकृति मनुष्य के जीवन में मौन व्याख्यानों के यत्न से सुनार के छोटे हथौड़ों की मंद मंद चोटों की तरह आचरण का रूप प्रत्यक्ष होता है।
आपको यहाँ पे क्वेश्चनों के आंसर कुछ देने हैं, इसी संबंधित है, आराम से आप दे पाएंगे। अच्छे से क्वेश्चन को पहले पैराग्राफ को पढ़िएगा फिर दीजिएगा, ठीक है। तो उसके आप देख सकते हैं इसका प्रेम की भाषा क्या है, शब्द रहते हैं। पहली लाइन में लिखा हुआ है शब्द रहते हैं, डी ऑप्शन सही है। अरंड शाब्दिक अर्थ क्या होता है? अरंड का पर्यायवाची जो जैसा कि आप वन को बोलते हैं, ठीक है, अरंड वन को कहा जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहत्तर का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जंगल, वन या जंगल, ठीक है। तो अरंड का शाब्दिक अर्थ है या पर्यायवाची मान के चलिएगा। यतन से आशय क्या है? यतन, यतन से आपका हो जाएगा सी, प्रयास कहते हैं यतन। नेक्स्ट है आपका गद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है? तो इसमें क्या आचरण की की गया है, ये ऑप्शन सही है। पचहत्तरवां गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा? तो इसका सी क्या हो जाएगा, सच्चा आचरण। जैसे कि आप, आपको पता है हिंदी के दो गद्यांश इस, इस प्रकार आएंगे, तो आप इसे भी पढ़ सकते हैं छिहत्तर से अस्सी तक। क्या आपने कभी इस बात का गंभीरतापूर्वक विचार किया है कि आज हम जो भी हैं उसमें किस किस का योगदान है? माता का, मातृभूमि का, मातृभाषा का, ठीक है। यहाँ पर अच्छे से ध्यान रखिए, माता का, मातृभूमि या मातृभाषा का, या फिर इन सब का। एक जननी हमें जन्म देती है, एक के आंगन में खेल कूद कर तथा खा पी कर हम पुष्ट होते हैं, और एक हमें अपने विचारों, भाई इत्यादि प्रकट करने की शक्ति देती है। इसी शक्ति के अभाव में हम गूंगे बहरे बन बनकर रह जाते हैं। यह शक्ति हम पूर्ण रूप से मनुष्य बनाने का उपकार करती है। इस उपकार का ऋण हम पर सबसे अधिक है। इस ऋण से मुक्त होने के लिए हमें सच्चे मन से उसकी सेवा करनी चाहिए। विदेशी भाषा के सम्मुख इसका तिरस्कार नहीं करना चाहिए, तभी हम अपनी मातृभूमि के सच्चे सपूत कहलाएंगे। किंतु यह काम इतना सरल नहीं है, यह काम तो तलवार की धार पर चलने का है। तो आप जो आंसर देखिएगा, क्वेश्चन देखिएगा। छिहत्तरवां क्वेश्चन है, अपने मन की बात कहने की शक्ति हमें किससे मिलती है? तो आप जैसा कि पता ही होगा, मातृभाषा से। मातृभाषा से अपने जो बात की मन की बात है वो कहने की शक्ति हमें जो है मिलती है। आगे हम पर मातृ ऋण, क्योंकि माता ने हमें क्या दिया है? जन्म दिया है। अगला क्वेश्चन है, हम अपना मातृ ऋण कैसे चुका सकते हैं? उसका क्या है, माँ की सेवा कर करके, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, मातृभूमि हमें क्या प्रदान करती है? तो उसमें सी है, सुरक्षा प्रदान करती है, जैसे आपने पढ़ा होगा। अस्सीवां, इस गद्यांश का मुख्य विषय क्या है? तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, मातृ सेवा। मातृ सेवा, चाहे मातृभूमि की हो, चाहे माता जी की हो, चाहे मातृभाषा की हो, सबकी मातृ सेवा है। और जैसा कि आपको बता दूं, आगे भी क्वेश्चन आपको डीआई से संबंधित मिलेंगे, तो डीआई से आपको मिलेंगे तो आप एक बार ध्यानपूर्वक इसे देख लीजिएगा, ठीक है, पढ़िएगा।
क्योंकि जैसे इसको हटने के बाद फिर ये हार्ड हो जाएगी, फिर क्वेश्चन आ जाएंगे। तो यह तालिका छः वर्ष के दौरान विभिन्न शोरूमों में बेची गई कारों की संख्या को दर्शाती है। बहुत ही सिंपल है, आप आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 और ए बी सी आप शोरूम है, तो ये यहाँ पर संख्या दी गई है, आराम से निकाल लेंगे, कोई दिक्कत बात नहीं, बात नहीं है। सिर्फ आपको ये पहला ही क्वेश्चन थोड़ा टफ दिखाई देगा यहाँ पे। यदि शोरूम, यदि तीनों शोरूम द्वारा छः वर्ष में बेची गई कारों की कुल संख्या को वृत्त आरेख पाई चार्ट के रूप में दर्शाया जाए तो वर्ष 2013 में बेची गई कारों की कुल संख्या को प्रदर्शित करने वाले त्रिज्यखंड सेक्टर का केंद्रीय कोण क्या होगा। तो ये आराम से आप जो है हल कर सकते हैं। मैं करूंगा तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, आप आराम से कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। त्रिज्यखंड बाद में आपका ये हो निकल के आएगा तीन सौ साठ बटे नौ हज़ार, ठीक है, और गुणा पंद्रह सौ दस करके यहाँ पे आपका इस प्रकार ये इसका आंसर साठ फोर और ये साठ के आसपास आ जाएगा, साठ अंश के आसपास, ठीक है। तो उसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आपका वो है, वर्ष 2015 में सभी शोरूमों द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या की तुलना में वर्ष 2016 में सभी शोरूमों द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या कितने प्रतिशत कम हुई है, दशमलव के निकटता एक स्थान तक निकालिएगा। तो इसमें कोई 2015 के शोरूम द्वारा कुल जो कारें कितनी बेची गई हैं तो आप आराम से निकाल लेंगे, यहाँ पर सत्रह सौ दस आ जाएगा, फिर 2016 की आप निकाल लेंगे चौदह सौ साठ हो जाएगा, और यहाँ पर फिर 2015 निकाल लेंगे आप यहाँ पर, ठीक है, 2015 और 16 तो कितने प्रतिशत हुई है, तो यहाँ पर सत्रह सौ पर इसमें माइनस कर देंगे, सत्रह सौ दस में से चौदह सौ साठ, यहाँ पर ढाई सौ आ जाएगा, और ढाई सौ बट्टे आपको सत्रह सौ दस में से निकालना है गुणा सौ, तो इस प्रकार इसका आंसर आ जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, वर्ष 2014-16 में शोरूम बी द्वारा बेची गई कारों की कुल संख्या था, वर्ष 2015-16 में शोरूम सी द्वारा बेची गई कुल संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो इसी प्रकार आराम से यहाँ पे अनुपात निकालना है, आराम से यहाँ पर निकल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। 2014-16 बी द्वारा बेची कुल कारों की संख्या यहाँ पर चार सौ अस्सी हो जाएगा और प्लस आपका यहाँ पे चार सौ हो जाएगा, तो यहाँ पे आठ सौ अस्सी हो जाएगा दोनों का, ठीक है। इसी प्रकार हम बात करेंगे 2015-16 में सी शोरूम की, तो दोनों को हम जोड़ेंगे तो नौ सौ सत्तर हो जाएगा यहाँ पे, दोनों का यहाँ पे आप अनुपात निकालेंगे तो यहाँ पे आपका हो जाएगा अट्ठासी अनुपात सतानवे, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका है, दिए गए छः वर्षों के दौरान शोरूम ए द्वारा बेची गई कारों की औसत संख्या क्या है। छः वर्षों के दौरान ए द्वारा, तो यहाँ पे सभी का जोड़ देंगे, छः वर्षों का ए के द्वारा बेची गई कारों का पूरा औसत निकालना है, तो जोड़ेंगे आप छः को तो यहाँ पे चौंतीस सौ आ जाएगा, और यहाँ पर छः से भाग कर देंगे तो इसी प्रकार इसका पाँच सौ छियासठ पॉइंट सेवन आ जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन। अगला है आपका, सभी वर्षों में शोरूम बी और सी द्वारा बेची गई कारों का अंतर क्या है? तो यहाँ पे आपको क्या है, अंतर निकालना है। तो बी द्वारा बेची गई कारें टोटल यहाँ पे आप निकालेंगे तो अट्ठाईस सौ हो जाएँगे, जोड़ेंगे आप, ठीक है। और सी द्वारा जो आप निकालेंगे तो यहाँ यहाँ भी अट्ठाईस हो जाएँगे, तो यहाँ पे कोई अंतर नहीं आपका नहीं रहेगा, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला है आप जैसा कि छियासी से नब्बे तक देख सकते हैं, निम्न प्रश्नों का उत्तर देने के लिए निम्नलिखित सारणी का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए। तो कॉलेज है आपके यहाँ पे वर्ष 2004, 2005, 2006, 2007 और पी क्यू आर आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। कॉलेज दे रखे हैं इस प्रकार आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये आपके यहाँ पे कॉलेज है P Q R S T U, ठीक है। तो आप एक बार देख लीजिएगा अच्छे से, फिर जो हम उसके आंसर करते हैं। जैसा कि बहुत सिंपल है, यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप आराम से कर सकते हैं। परीक्षा में आपसे ज़्यादा कठिन नहीं पूछे जाएंगे। वर्ष 2005 में सभी कॉलेजों में मिलाकर विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी है वर्ष 2005 में? तो यहाँ पे कुछ नहीं जोड़ना है आपको सभी को, जब जोड़ेंगे आप तो उसका आंसर आपका हो जाएगा तेरह हज़ार एक सौ पचास। अगला, पिछले वर्ष की तुलना में 2007 में कॉलेज टी के विद्यार्थियों की संख्या में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो उसका जो आपको निकालेंगे, जैसे कि हम 2006 में कॉलेज टी के विद्यार्थियों की संख्या की बात करेंगे तो यहाँ पे इक्यासी अस्सी आ जाएगा, और दो हज़ार सात में टी की बात करेंगे तो बाईस सौ पचास हो जाएगा। तो इसमें अंतर कितना आ जाएगा, सत्तर, सत्तर बट्टे इक्यासी सौ अस्सी निकालना है आपका गुणा सौ, तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री पॉइंट टू वन है। सिंपल क्वेश्चन है, आप आराम से निकाल देंगे। अगला क्वेश्चन, वर्ष दो हज़ार आठ में कॉलेज पी के विद्यार्थियों की संख्या सभी वर्षों में मिलाकर उस कॉलेज के विद्यार्थी कुल संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो आप जो निकाल सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन अठारह। अगला क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार छः और दो हज़ार नौ में कॉलेज एस में विद्यार्थियों की कुल संख्या इन्हीं वर्षों में कॉलेज यू के विद्यार्थियों की कुल संख्या का बीच अनुपात क्या है? तो वहाँ पे आप अनुपात आपको निकालना है दो हज़ार छः और दो हज़ार नौ के एस के विद्यार्थियों की कुल संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पर आपका देखेंगे तो आ जाएगा बाईस सौ पचास भागित चौबीस सौ अस्सी, दोनों का अनुपात निकाल देंगे यहाँ पे, तो उसका जो आंसर हो जाएगा वो आपका वो हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्ष दो हज़ार चार में सभी कॉलेजों में विद्यार्थियों की औसत संख्या कितनी है? तो उसका जो आप निकालेंगे तो उसका आंसर हो जाएगा आपका डी बाईस सौ अठहत्तर। अगला है तिरानवे क्वेश्चन आपका जो आप दिया है आगे, इसमें क्या दिया है, अच्छा नीचे आपको यहाँ पर ये दिया हुआ है इक्यानवे से पचानवे तक दंडारेख दे रखा है, चित्र दे रखा है, तो आप जो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से आप।
वर्ष 2011 से 2016 तक सोयाबीन के आयात का क्विंटल में दर्शाया गया है ये, ठीक है, क्विंटल है ये, नीचे आप देख सकते हैं इस प्रकार है ये। अब हम क्वेश्चन देखें तो आपका क्वेश्चन ये रहेंगे, दिए गए वर्षों में सोयाबीन का औसत आयात क्विंटल में क्या रहा है? तो आप औसत निकालेंगे सभी का जोड़ करके तो आराम से निकाल लेंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चार सौ सत्रह पॉइंट सोलह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की तुलना में वर्ष दो हज़ार बारह में सोयाबीन के आयात में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा बी, एक सौ तिरासी पॉइंट थ्री थ्री। कितने वर्षों में सोयाबीन का आयात दिए गए वर्षों में सोयाबीन के औसत आयात से अधिक है? तो इसका आप निकालेंगे आराम से तो निकल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, डी हो जाएगा इसका दो। अब अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2015 में सोयाबीन का आयात वर्ष 2012 में सोयाबीन के आयात का कितना प्रतिशत है? तो चौरानवे का आपका आंसर सी हो जाएगा आराम से। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप हर क्वेश्चन निकाल सकते हैं, आराम से करिएगा। कैलकुलेशन को जो है थोड़ा बस यहाँ पर करना होता है, वो अच्छे से करिएगा। दिए गए वर्षों में 2011, 12, 14 और 15 सोयाबीन आयात में अनुपात जो है आपको ज्ञात करना, 2011 12 को अलग करना, 2014 15 का अलग अनुपात आपको यहाँ पे निकालेंगे तो पचानवे का आप निकालेंगे तो 460 हो जाएगा 2011 12 का, और ये हो जाएगा आपका 615। तो इसका आप अनुपात निकालेंगे तो बानवे अनुपात एक सौ तेईस हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। ये छियानवे सौ आप देख जैसे दंड चित्र आप देख सकते हैं, एक दुकान में छह प्रकार के जूतों का भंडार दर्शाया गया है, जैसा कि आप देख लीजिएगा अच्छे से। तो आप ये जूतों का ये प्रकार है S one, S two, S three, S four, S five, S six, और यहाँ पर ये भंडार दे रखा है। अब हम बात करेंगे छियानवे क्वेश्चन, एस सिक्स सभी जूतों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है? एस सिक्स, एस सिक्स यहाँ क्या है, तीन सौ दे रखा है, ठीक है। तो सभी जूतों का कुल संख्या का कितना प्रतिशत, तो सभी जूतों का यहाँ पे जो है कुल संख्या निकालिएगा तो यहाँ पे टोटल जो हो जाएगी वो एक हज़ार हो जाएगी, ठीक है। तो एक हज़ार में कितना निकालना है हमें, तीन सौ, कितना हो जाएगा, तीस प्रतिशत हो जाएगा, एक हज़ार का तीन सौ तीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, सभी छह प्रकार के जूतों की औसत संख्या निकाली, औसत संख्या निकालनी इसमें बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे एक हज़ार है, एक हज़ार वो बटे छः हो जाएगा, तो जो जो भी आ जाएगा एक सौ छियासठ पॉइंट ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एस फोर एस थ्री का कितना प्रतिशत है? सिंपल, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, तो आराम से आप निकाल सकते हैं इसमें, ठीक है।
तो अठानवे का जो आंसर हो जाएगा वो है पचहत्तर परसेंट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है आपका एस टू एस फाइव से कितने प्रतिशत अधिक है, निन्यानवे क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो ये हो जाएगा एस टू जूतों की संख्या दो सौ दस है और एस फाइव के जूतों की संख्या साठ है, ठीक है, साठ है। तो इस प्रकार जो इसका आंसर जो आ जाएगा वो हो जाएगा ढाई सौ परसेंट, सी ऑप्शन। नेक्स्ट जो आपका आखिरी क्वेश्चन है वो है सी ऑप्शन हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, निकालिएगा। और उम्मीद करता हूँ ये प्रैक्टिस सेट आपको पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ कि आपके साठ प्लस क्वेश्चन जो इसमें सही गए होंगे। अगर साठ प्लस सही आ रहे हैं तो आपका जो बहुत अच्छा स्कोर रहा है। और जो है आगे का प्रैक्टिस सेट हम आपको जल्दी प्रोवाइड कराएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।